जय हिंद साथियों, मैं आपका दोस्त अर्जुन सर। आइए हम लोग, हालांकि अभी कई दिन से चैप्टर हम लोग का जो चल रहा था वो चल रहा था भारत की प्रमुख वनस्पतियाँ, क्यों भाई? और भारत की प्रमुख वनस्पतियाँ में हम लोगों ने लगभग तीन चैप्टर को पढ़ा है, है ना, मतलब तीन क्लास हमने ले लिया है। आज का जो है चौथा क्लास है, लेकिन अभी समाप्त होने वाली वनस्पतियाँ नहीं हैं। अभी भी देख रहे हैं, इसके बाद भी लगभग दो क्लासेस चलेंगी, कि नहीं भाई, दो से तीन क्लासेस चलेंगे। हम लोग जो पढ़ेंगे, हम लोग जो पढ़ रहे हैं या जो पढ़ेंगे बहुत ही विस्तृत पढ़ेंगे। आखिर वनस्पतियाँ का उत्पत्ति कैसे हो रहा है, इनका विकास कैसे हो रहा है, इनको प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं, वनस्पतियों को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं, फैक्टर कौन-कौन से हैं, सारी चीज़ों के। और उसके बाद इनका हमारे जीवन में लाभ क्या है, है ना, इनका क्या लाभ है, इनसे क्या बेनिफिट हमसे हो रहा है, ये इनके महत्व को भी जानेंगे, इनके बेनिफिट को भी हम लोग जानेंगे। आखिर इनका जो बेनिफिट हो रहा है वो जो है कि लिविंग हो रहा है या नॉन लिविंग हो रहा है, या कहा जाए कि जो है कि सीधे हो रहा है, मतलब प्रत्यक्ष रूप से हो रहा है या अप्रत्यक्ष रूप से हो रहा है, सभी पहलुओं के बारे में हम लोगों ने सीखेंगे। लेकिन इससे भी पहले आप लोगों ने जो है कि सीखा था कि भारत में जो डाटा आप लोगों ने लिखा है कि भारत में कितने परसेंट वनस्पतियां पाई जाती हैं और जो है कि सबसे अधिक कहाँ पाई जाती हैं और सबसे कम कहाँ पाई जाती हैं, और अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग वनस्पतियों के नाम भी आप लोगों ने सीखा। क्यों कि जल में उगने वाले वनस्पतियों किस नाम से जानते हैं भाई? हाइग्रो, हाइड्रोफाइट। अति आर्द्र क्षेत्रों में मतलब वेट लैंड वाले एरिया में उगने वाले पौधों क्या बोलते हैं? हाइग्रोफाइट बोलते हैं नहीं। चट्टानों पर उगने वाले पौधों क्या बोलते हैं? लिथोफाइट। मरुस्थलीय क्षेत्र में उगने वाले पौधों क्या बोलते हैं? मरुस्थलीय वाले क्षेत्रों में उगने वाले पौधों क्या बोलते हैं? जीरोफाइट। दलदली क्षेत्रों में, जो नमकीन वाले क्षेत्रों में जो वनस्पतियां उगती हैं उसे हैसोफाइट के नाम जानते हैं। ठंडे प्रदेश में जो कोल्ड रीजन वाले क्षेत्र हैं वहां जो वनस्पतियां उगती हैं किसे, उसे किस नाम जानते हैं? क्रायोफाइट के नाम जानते हैं। मतलब इस तरह से हम लोगों ने लिखा है। लेकिन एक चीज़ और आप लोग के बता दें कि जैसे जैसे हम लोग जो है कि भूमध्य रेखा से, इक्वेटर लाइन से पोल की ओर जाते हैं, वैसे वैसे वनस्पतियां बदलती जाती हैं। यही नहीं, मतलब वनस्पतियों का यदि हम लोग वितरण देखेंगे तो दो प्रकार से देखेंगे, एक तो क्षैतिज वितरण देखेंगे इस तरह से, और एक लंबवत वितरण देखेंगे। लंबवत का मतलब जो पर्वत पर वनस्पतियां देखते हैं, जब पर्वत पर हम जो है कि आगे की ओर बढ़ते हैं ऊंचाई पर देखें, पर्वत के पदी क्षेत्र में और शीर्ष भाग में अलग अलग प्रकार की वनस्पतियां पाएंगे। यदि हम जो है कि फुट हिल से चलेंगे, पर्वत के माउंटेन के फुट हिल से चले हैं उसके शीर्ष की ओर, तो जो है कि वनस्पतियां बदलती जाती हैं। उनके पीछे भी कारण क्या है? जलवायु परिवर्तन। और वैसा ही जो है कि इक्वेटर लाइन भूमध्य रेखा से हम जो ध्रुवों की ओर जाते हैं तो भी वनस्पतियां बदलती जाती हैं, है ना। तो इस सब चीज़ों को भी हम लोग अभी अध्ययन करेंगे और धीरे धीरे अध्ययन करेंगे, ठीक है ना। अब आते हैं कि आखिर वनस्पतियों को जो प्रभावित करने वाले फैक्टर क्या है, कारक क्या है। मैं आज का जो टॉपिक होगा वनस्पतियों को प्रभावित करने वाले कारक क्या है। उसके बाद हम जो है कि फिर वितरण में आते हैं, प्रकार में आते हैं, ठीक है ना। तो वनस्पतियों को कौन कौन पूछा जाए, आपसे क्वेश्चन क्या जाए कि वनस्पतियों को सबसे अधिक प्रभावित कौन करता है, ऑप्शन आ गया उसमें, उसमें ऑप्शन दे दिया जाए कि जो है कि आपका टेम्परेचर है, रेनफॉल है, सॉइल है, रिलीफ है या स्लोप है। इस तरह से यदि ऑप्शन दे दिया जाए तो आप क्या लगाएंगे। तो आइए हम लोग देखते हैं कि आखिर वनस्पतियों को जो प्रभावित करने वाले कारक हैं वो कौन-कौन से, आइए देखते हैं, ठीक है। तो वनस्पतियों को प्रभावित कर, मेन हेडिंग होगा वनस्पतियों को प्रभावित करने वाले कारक फैक्टर, ठीक है। तो देख दीजिएगा। अब एक चीज और बता दें, वनस्पति और वन में क्या अंतर है, कोई बता दे मुझे, कमेंट करके बताएं कोई। वनस्पति मतलब वनस्पति और वन में क्या अंतर है, कोई कमेंट करके बताइए। वनस्पति में किसे कहते हैं और वन क्या कहते हैं। कहेंगे यार तो ये तो दोनों एक ही हैं, लेकिन नहीं, अलग अलग हैं। वन अलग होता है, वनस्पतियां अलग होती हैं। जल्दी से कमेंट करके बताइए। वनस्पतियों को प्रभावित करने वाले कारक, देखिए वनस्पतियों को यहीं डालिएगा वनस्पतियों, और कमेंट करिएगा वनस्पतियों को प्रभावित करने वाले कारक, प्रभावित करने वाले कारक। अब सोच सकते हैं आप लोग, थोड़ा सा दिमाग लगाइए, आखिर जो वनस्पतियां हैं, जो forest है, जो जंगल है, इन्हें क्या-क्या चीजें प्रभावित कर सकती हैं, क्या-क्या चीजें प्रभावित कर सकती हैं भाई। तो आप सोच सकते हैं कि इनके जो फैक्टर हो सकते हैं, क्या भाई, इनके जो फैक्टर हो सकते हैं वो कौन-कौन से फैक्टर हो सकते हैं भाई, प्रभावित करने वाले कौन-कौन से फैक्टर हो सकते हैं। तो आप सोच सकते हैं क्या-क्या हो सकते हैं। यदि हम बात करें क्या हो सकते हैं, तो पहले तो क्या होगा भाई, पहले नंबर पे क्या हो जाएगा, क्लाइमेट हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई, क्लाइमेट। सबसे अधिक प्रभावित करने वाला क्या है भाई, क्लाइमेट है, जलवायु है। उसके बाद भी यदि हम लोग देखें, दूसरे नंबर पे यदि देखा जाए कि दूसरे नंबर पे कौन सा प्रभावित करता है क्लाइमेट के बाद, तो क्या वाटर है। क्या भाई, वाटर है, मतलब जल है। जल भाई वनस्पतियों को जीने के लिए जल चाहिए कि नहीं चाहिए? चाहिए। तो जल भाई ये अपने से आप लिख सकते हैं, ऐसा नहीं कि हम कोई बहुत नया चीज लिख दे रहे हैं, कोई नया चीज नहीं लिख रहे हैं, सब वही पुराना है। देखिए आपके सामने सब जानते हैं। अब वाटर हो गया, उसके बाद तीसरा यदि हम लोग देखें और क्या प्रभावित कर, कर सकता है भाई, सॉयल है। क्या है भाई, सॉयल है, मतलब कि आपका सॉयल मिट्टी।
देखते हैं कि मिट्टी बदल जाती है, वनस्पतियां बदल जाती हैं। राजस्थान में चले जाइए, वहां पूरा डेजर्ट है, बालू का क्षेत्र है, वनस्पतियां अलग पाई जाती हैं। उत्तर प्रदेश में वनस्पतियां अलग पाई जाती हैं। दलदली क्षेत्र में चले जाइए, पश्चिम बंगाल में डेल्टाई वाले एरिया में, डेल्टा वाले एरिया में, नमकीन वाले क्षेत्र में चले जाइए, वहां वनस्पतियां अलग पाई जाती हैं। सॉइल खेल है कि नहीं है, बताइए। उसके बाद यदि हम लोग चौथे नंबर पे देखें और क्या प्रभावित कर सकता है भाई, और क्या प्रभावित कर सकते हैं, तो आप लोग सुने होंगे जो है कि स्ट्रक्चर। आ, जो अब स्ट्रक्चर होते हैं, स्ट्रक्चर का मतलब जो बनावट होती है, जो पृथ्वी की बनावट है उस पर भी निर्भर करता है कि पृथ्वी की बनावट कैसी है, कहाँ पे ढलुआ भूमि है, कहाँ पे प्लेन है, कहाँ पे चट्टान है, है ना। अभी आएंगे सब पे, सब पे बात करेंगे अभी दो दो मिनट, ठीक है। और पांचवें नंबर पर हम लोग देखें जो स्ट्रक्चर है, उसके बाद देखा जाए रिलीफ। क्या है भाई रिलीफ की यदि हम बात करें, रिलीफ, रिलीफ का मतलब ये होता है उच्चावच। घाटियों में देखते हैं अलग प्रकार की वनस्पतियां हैं, पर्वतीय क्षेत्रों में अलग प्रकार की वनस्पतियां हैं, उस, उस पर्वत के शीर्ष पर और उसके मध्य भाग में अलग प्रकार की वनस्पतियां हैं। तो जो उसका रिले, जो रिलीफ है, उच्चावच है, उच्चावच का भी प्रभाव बहुत अधिक पड़ता है किस पे, वनस्पतियों पे, वनों पर, ठीक है। उसके बाद छठवें नंबर के यदि हम लोग बात करें कि और क्या हो सकता है, तो स्ट्रक्चर हो गया, रिलीफ हो गया, उसके बाद स्लोप हो गया। क्या भाई, स्लोप मतलब ढाल भी प्रभावित करता है, स्लोप करता है। यदि देखिए अब इस पर चर्चा करेंगे एक के बारे में, इसलिए हम बाद में बात करते हैं। अब देखिए जो क्लाइमेट है, ध्यान दीजिएगा, जो जलवायु है, जो क्लाइमेट है, यदि पूछा जाए आपसे कि वनस्पतियों में सबसे अधिक वनस्पतियों को प्रभावित करने वाले कारक कौन सा है, सबसे अधिक प्रभावित करने वाला कारक क्या है, तो आंख मूंद के लगा देना है, कौन सा है, जलवायु है। क्या है भाई, जलवायु है। अब जलवायु ऑप्शन में नहीं है तो वाटर लगाएंगे, सॉइल लगाएंगे, स्ट्रक्चर लगाएंगे, रिलीफ लगाएंगे, इस तरह से आपका क्रम लिखा गया है। लेकिन एक चीज और बता दें, कभी क्लाइमेट में देखिए, क्लाइमेट सिर्फ क्लाइमेट में कई बिंदु होते हैं, कोई एक बिंदु नहीं होता है। क्लाइमेट में कई बिंदुओं को रखा गया है। अब क्लाइमेट किसे कहेंगे, बोले बताइए, जलवायु किसे कहेंगे? तो जलवायु कोई एक चीज से नहीं बना है, जलवायु में तो कोई ना कोई कुछ ना कुछ तो होगा, क्या हो सकता है? तो जलवायु भाई क्या है भाई, टेम्परेचर है, तापमान का अध्ययन करेंगे, करेंगे नहीं कि वहां का तापमान कैसा है। रेन का अध्ययन करेंगे, वर्षा का करेंगे नहीं करेंगे, वर्षा का, विंड का, हवा का, ह्यूमिडिटी, जलवाष्प का, मतलब ये चार चीजों का अध्ययन। क्लाइमेट में कितनी चीजें आती हैं, चार चीजें आती हैं, जरा चारों का अध्ययन कर लीजिए, ठीक है ना, चारों का अध्ययन कर लीजिएगा। यहाँ पे देखा जाए जलवायु में जलवायु में देखा जाए तो पहला देखा जाए क्या आएगा भाई आपका? रैन आएगा। क्या आ जाएगा? रैन आ जाएगा, मतलब रैन फॉल भी लिख सकते हैं या रैन लिख सकते हैं, वर्षा लिख सकते हैं। क्लियर। दूसरा में यदि हम लोग देखें तो क्या हो सकता है भाई, दूसरा सॉरी पहले में क्या होगा? टेम्परेचर। पहले में क्या हो जाएगा भाई? टेम्परेचर, ध्यान दीजिएगा टेम्परेचर। और दूसरे में क्या हो जाएगा? रैन हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? रैन हो जाएगा। और चौथे में देखा जाए तो आपका ह्यूमिडिटी, क्या हो जाएगा भाई? ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी मतलब जलवाष्प। क्या भाई? ह्यूमिडिटी जलवाष्प। उसके बाद देखा जाए आपका विंड आ जाएगा। क्या आ जाएगा? विंड आ जाएगा। तो ध्यान दीजिएगा कि अब इसमें अब पूछा जाए, ध्यान दीजिएगा कि हमारा जो जलवायु है, जलवायु कितने चीज़ों से मिलकर बनता है? तो टेम्परेचर से, तापमान से, वर्षा से, जलवाष्प से या आर्द्रता नमी से, क्यों भाई? नमी से और विंड से। मतलब ये चार चीज जब मिल गए तो इसको सामूहिक रूप हम क्या नाम दे सकते हैं? सामूहिक नाम क्लाइमेट कह सकते हैं, जलवायु कह सकते हैं। क्लियर। तो ये जो जलवायु है, जलवायु में क्या-क्या चीजें समाहित हैं? चार चीजें समाहित हैं। क्या भाई? चार चीजें समाहित हैं, मतलब टेम्परेचर है, रेन है, ह्यूमिडिटी है और विंड है, मतलब तापमान है, वर्षा है और आर्द्रता है और विंड है, है ना। अब देखिए, अब बात आ जाए, अब पूछ लिया जाए, यदि ये भी ऑप्शन हो जाए कि अब वनस्पतियों को प्रभावित करने वाले कारक फैक्टर कौन है, सबसे अधिक वनस्पतियों को कौन प्रभावित करता है, तो पहले ऑप्शन पे यदि ये नहीं है तो पहले ऑप्शन क्या हो जाएगा? तापमान हो जाएगा, दूसरे पर रेनफॉल हो जाएगा, तीसरे पे ह्यूमिडिटी हो जाएगी, चौथे पे विंड हो जाएगा। क्लियर। इस ऑप्शन में देखिए, अब इसमें, अब इसमें तुलना कर दिया गया। अब कहेंगे कि सर यहां भी रेन लिखा है, यहां भी वाटर लिखा है, दोनों में क्या अंतर है? अरे भाई दोनों में बहुत अंतर है। सोच सकते हैं आप, जरा सोचिए, दिमाग लगाइए, क्या अंतर हो सकता है बताइए। हमने दो क्वेश्चन दे दिया आपको, एक तो वन और वनस्पतियों में अंतर दे दिए, वन में अंतर क्या होता है, वनस्पतियों में क्या अंतर होता है, जल्दी बता दीजिए। दूसरा अंतर देखिए फिर यहाँ मिल गया, हमने एक जगह लिखा रैन और दूसरे जगह लिखा वाटर। बताइए यहाँ भी वर्षा है, यहाँ भी जल है। वर्षा अलग है, जल अलग है। वर्षा का मतलब ये होता है जल ऊपर से नीचे की ओर गिर रहा है, वो रैन है, वर्षा है, क्लाउड, जो है, क्लाउड के माध्यम से वर्षा हो रही है, जो बादल के माध्यम से वर्षा हो रही है, वो क्या हो जाएगा आपका? रैन हो जाएगा, रेनफॉल हो जाएगा। और यह जब होता है तो ऊंच खाल नहीं देखता है, मतलब कि नीचा और ऊंचा भूमि नहीं देखता है, हर जगह होता है।
होता है कि नहीं होता है? कहीं अधिक और कहीं कम होता है, वो तो उसके स्ट्रक्चर पर निर्भर करता है धरातल पे कि कहाँ पे होगा या कहाँ पर नहीं होगा। क्लियर? और क्लाइमेटिक रीजन बहुत सारे होते हैं। तो रैन का मतलब ये हुआ कि जल जब ऊपर से नीचे की ओर गिरता है तो उसे रैन बोलेंगे। लेकिन वाटर का मतलब ये हुआ कि वाटर मतलब क्या है, आपके भूमिगत जल भी है, वो भी तो वाटर है, उसका भी जल, आ, उस जल का भी तो हमारी वनस्पतियां यूज कर रही हैं। जो आपके तालाब के तालाब है, नदी है, पोखरा है, झील है, ये सब, ये सब जो जल होंगे वाटर के अंतर्गत आएंगे। जहां पर देखते हैं आप लोग जो है कि नदियां होती हैं, नदियां, जैसे नदियां देखें एग्जाम्पल के रूप में, नदी इस तरह से बह रही है भाई, नदी इस तरह से बह रही है, तो इसमें देखते हैं कि अगल बगल मतलब इस तरह से एकदम वनस्पतियां दोनों तरफ जो है कि वनस्पतियां पाई जाती हैं। पाई जाती हैं कि नहीं पाई जाती हैं भाई बताइए, पाई जाती है कि नहीं पाई जाती है? तो ये देखिए गलियारे जैसे वनस्पतियों का निर्माण, किसका भाई, गलियारे जैसे वनस्पतियों का निर्माण हो रहा है, तो ये अलग क्लाइमेट का निर्भर करता है। तो ये जो है जल है, यहाँ पे वर्षा का कोई प्रभाव नहीं है, ऑलरेडी ये जो जल बह रहा है नदी में, इसकी बात कही जा रही है। देखते हैं कोई तालाब होता है, कोई इस तरह से तालाब होता है भाई, क्या होता है इस तरह से, कोई यदि तालाब है तो देखते हैं इसके चारों तरफ वनस्पतियां होती हैं, वन होते हैं, होते हैं कि नहीं होते, इनके चारों तरफ वनस्पतियां होती हैं, जंगल होते हैं। क्यों? कोई झील है तो ये आपका वाटर के अंतर्गत आएगा, ध्यान दीजिएगा। अर्थात रैन और वाटर में अंतर समझ में आ गया, क्यों भाई? रैन का मतलब होता है जब वर्षा ऊपर से, जब बादल से वर्षा होती है, बादल से जल गिरता है तो उसे रैन कहेंगे। और जो हमारे पृथ्वी पर जल एकत्र है या बह रही है, बह रहा है जल, वो आपका जल हो जाएगा, वाटर हो जाएगा। क्लियर? क्लियर हो गया भाई। ह्यूमिडिटी आप लोग जान रहे हैं, इसको बोलते हैं आर्द्रता। क्या बोलते हैं भाई? आर्द्रता अर्थात नमी। क्या बोलेंगे भाई? नमी। अब जानते हैं कि वनस्पतियों को भाई जल की पहले तो सबसे अधिक तापमान की भाई, जब तक उसको तापमान नहीं मिलेगा वनस्पतियों को, भोजन का निर्माण होगा क्या? भला ही जल है लेकिन सूर्य का प्रकाश ही न पड़े, और जब तक सूर्य का प्रकाश नहीं पड़ेगा प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया नहीं होगी, फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया नहीं होगी, तब तक उसको भोजन प्राप्त नहीं होगा, आधा वृक्ष सूख जाएंगे। इसलिए, इसलिए यदि पूछा जाए वनस्पतियों को प्रभावित करने वाला कारक कौन हो सकता है सबसे अधिक, तो तापमान होगा कि नहीं होगा बताइए। और दूसरे में आपका आ जाए क्या भाई, रैन आ जाएगा, जलवाष्प, सॉरी रैन आ जाएगा अर्थात जल आ जाएगा।
अब तब तीसरे में ह्यूमिडिटी आएगी, जलवाष्प, फिर विंड आ जाएगा। विंडो का भी प्रभाव बहुत दिक्कत है। सोचेंगे विंड, आखिर कहेंगे कि आखिर वनस्पतियों का जो है कि विकास वृद्धि कैसे हुआ। एक भाई वनस्पतियों में तो पैर नहीं होते ना, वो कैसे जाएंगे एक दूसरे, एक स्थान से दूसरे स्थान कैसे जाएंगे? तो उनका सबसे अधिक योगदान किसका आता है भाई? इन हवाओं के आता है। हवाएं जो है कि जब तेज गति से चलती हैं तो उनके बीजों को एक स्थान से उठाकर दूसरे स्थान पर ले जाती हैं। और यही नहीं, इसमें तो योगदान जो है कि चिड़ियों का भी है, पक्षियों का भी है। पक्षियां भी एक स्थान से दूसरे स्थान तक चली जाती हैं। तो विंड का भी बहुत बड़ी योगदान है। क्लियर? उसके बाद देखा जाए सॉयल, ध्यान दीजिएगा, जो सॉयल है, सॉयल के बनावट पे भी निर्भर करता है। यदि चट्टान है पूरा, या कहा जाए आग्नेय चट्टान है, ग्रेनाइट चट्टान से, बेसाल्ट चट्टान से यदि वह एरिया निर्मित है, तो वहां पे देखते होंगे आप लोग कि वनस्पतियों का जड़ें बहुत नीचे तक नहीं जा पाती हैं। और जब तक जड़ें नीचे तक नहीं जा पाएंगे उनमें जो है कि अस्थायित्व कम रहता है। जैसी आंधी तूफान आती हैं, जैसी आंधी तूफान आती, मतलब यही देखिए फिर आएंगे हवाएं, जैसी आंधी तूफान आती हैं जो है कि इनको उखाड़ फेंकती हैं। देखते हैं इस समय जो है कि वो आंधी तूफान आ रहे हैं, आंधी तूफान आ रहे हैं, वृक्षों की डालियां टूट जाती हैं, वृक्ष उखड़ कर बाहर चले जाते हैं, फेंका जाते हैं। तो हवाओं का फैक्टर है कि नहीं, प्रभावित कर रहा है कि नहीं कर रहा है हमारे, बताइए। देखते हैं सड़क के जरिए, सड़क के अगल बगल जो है वृक्ष गिर जाते हैं, सड़कें जाम हो जाती हैं। किसके कारण? विंड के कारण, हवा के कारण। तो सॉयल, तो सॉयल का भी प्रभाव है। जहां पर अच्छी सॉइलें पाई जा रही हैं, जहां पे काली मिट्टी है, लाल मिट्टी है, या दोमट मिट्टी है, कछारी मिट्टी है, है ना, पीली मिट्टी है, वहां पर अलग प्रकार, अलग अलग, ठीक है। स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर का मतलब होता है कि जो बनावट है, है ना, जो बनावट है धरातल का, क्या एक जैसा है? नहीं है। और जब एक जैसा धरातल का बनावट नहीं है तो क्या वहां पे तापमान एक जैसा होगा? नहीं। वर्षा एक जैसा होगा? नहीं। रेनफॉल होगा? नहीं। जब नहीं होगा तो क्या वनस्पतियां यहाँ पे मिलेंगी? नहीं। मतलब प्रभावित करने वाले कारकों में स्ट्रक्चर का भी बहुत बड़ा योगदान है। उसके बाद रिलीफ जो होता है, अब इसमें भी उच्चावच आते हैं। उच्चावच का मतलब ये होता है, इस तरह से होता है। जब हम जो है कि पर्वत के पदी क्षेत्र में हैं तो यहाँ पे अलग प्रकार की वनस्पतियां पाई जाएंगी और यहाँ पे अलग प्रकार की। जानते हैं जब हम लोग ऊपर जाते हैं तो एक सौ पैंसठ मीटर ऊपर जाने पर एक सेंटीग्रेड तापमान की कमी हो जाती है। तापमान कम हो गया मतलब जलवायु बदल गया।
और जब जलवायु बदलेगा तो वनस्पतियां भी बदल जाएंगी। क्यों भाई? तो वनस्पतियां बदलेंगी कि नहीं बदलेंगी? आज हम लोग जो है कि नहीं, लेकिन अगले दिन में जब हिमालय पढ़ेंगे तो देखेंगे जो है कि हिमालय में जब पढ़ेंगे तो उसका वर्टिकल अध्ययन करेंगे हिमालय का। और जब वर्टिकल मतलब नीचे से ऊपर जाएंगे, वर्टिकल भाई नीचे से ऊपर, वर्टिकल लंबवत अध्ययन, तो जब नीचे से ऊपर जाएंगे देखेंगे जो है कि वनस्पतियां बदलती जाती हैं, वनस्पतियां बदलती जाती हैं। तो वनस्पतियों को दो तरह का अध्ययन होता है, एक तो वर्टिकल फॉर्म में होगा और एक क्षैतिज फॉर्म में होगा, है ना, हॉरिजॉन्टल फॉर्म में होगा। तो ये क्षैतिज हो गया और ये वर्टिकल हो गया, ये अलग-अलग फॉर्म में हम लोग अध्ययन करेंगे। ठीक है, चलिए रिलीफ समझ में आ गया भाई, उच्चावच। तो उच्चावच का भी प्रभाव बहुत अधिक होता है, ठीक है, उच्चावच का। उसके बाद जो स्लोप होते हैं, क्या होते हैं भाई, जो स्लोप होता है, ढाल होता है, ढालों का भी। अब बताइए यहाँ पे वनस्पतियां देखिए, इस ढाल पर यदि खड़ा ढाल है, ध्यान दीजिए खड़ा ढाल है तो क्या वहां पे वनस्पतियां जमेंगी? नहीं जमेंगी। क्यों नहीं जमेंगी? क्योंकि यहाँ पे बीज का ठहराव ही नहीं होगा। और जब बीज का ठहराव नहीं होगा तो क्या बीज अंकुरित होंगी? नहीं होंगी। ये जब यहाँ बीज है ही नहीं तो कहाँ से बीज तो है चले आए, क्यों भाई, है चले आएंगे ना ढंगला कर। जब यहाँ चले आए तो बताइए यहाँ से कैसे हो सकता है? तो वृक्षें यहाँ मिलेंगी न कि यहाँ मिलेंगी। तो स्लोप का खेल है कि नहीं है? और दूसरी बात, यदि कुछ वृक्ष आ भी गए भुला करके या फिर जम भी गए, तो यहाँ पे इतना जो है कि ढाल अधिक है कि जैसे ही हवाएं आएंगी, जैसे ही हवाएं यहाँ पे आएंगी, इनको उखाड़ फेंकेंगी, है ना। तो इसलिए खड़े ढाल भी प्रभावित करते हैं। क्लियर हो गया भाई? वनस्पतियों को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं, कौन कौन से तो आपके सामने आपने देखा। कौन भाई? क्लाइमेट है, वाटर है, सॉइल है, स्ट्रक्चर है, रिलीफ और स्लोप है। लेकिन क्लाइमेट में कितने आते हैं? चार आते हैं। कौन कौन? टेम्परेचर है, रेन है, ह्यूमिडिटी है और विंड है। यदि पूछा जाए इसमें भी सबसे अधिक वनस्पतियों को प्रभावित करने वाले कारक कौन सा है, तो सबसे अधिक प्रभावित करने वाले टेम्परेचर है, फिर रेनफॉल है, फिर ह्यूमिडिटी है, विंड है। इसमें आ जाए सबसे प्रभावित करने वाले क्या है भाई? क्लाइमेट है, फिर वाटर है, सॉयल है, स्ट्रक्चर है, इस तरह से आएंगे। क्लियर? इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं ना? क्लियर हो गया भाई कि कौन कैसे प्रभावित करते हैं, कौन कैसे प्रभावित करते हैं इसके बारे में। एक आगे हमने पूछा था भाई वन और वनस्पतियां में अंतर क्या है, है ना, वन और वनस्पतियों में अंतर क्या है, दोनों में क्या अंतर है, कोई बताएगा?
कमेंट करके हमने पूछा था, कोई बताए? हमने कहा था कमेंट करके आप बताइए, अभी तक कोई आंसर नहीं दिया, जल्दी बताइए भाई। तो ये बताइए कि जो वनस्पतियां हैं, वनस्पति देखिए वन का जो अर्थ होता है, ध्यान दीजिएगा, जो वन का अर्थ होता है इसका ये अर्थ होता है लंबे वृक्ष। क्या होते हैं भाई इसमें? लंबे वृक्ष को क्या बोलते हैं? वन बोला जाता है। लंबे वृक्ष को क्या बोलते हैं? वन बोलते हैं। और जो छोटे छोटे वृक्ष होते हैं, जो श्रब होते हैं, जो स्क्रब होते हैं, जो झाड़ियां होती हैं, और दोनों वृक्ष मतलब जहां पर लंबे वृक्ष भी हों, झाड़ियां भी हों, कटीली झाड़ियां भी हों, छोटे भी वृक्ष हों, तो उन्हें क्या बोलेंगे? वनस्पतियां बोलेंगे। क्या बोलेंगे भाई? वनस्पतियां। वनस्पतियों मतलब कह सकते हैं कि छोटे भी होते हैं, मतलब बच्चे भी होते हैं, युवा भी होते हैं, बुजुर्ग भी होते हैं, सब होते हैं मिक्स। लेकिन वन में यदि देखा जाए तो सब लंबे वाले कैटेगरी वाले होते हैं। क्या होते हैं भाई? सब लंबे लंबे होते हैं। क्या होते हैं? सब लंबे लंबे, उनकी कैटेगरी भी अलग है। जैसे आप हिमालय में चले जाइए तो चले जाइए ग्रीन वैली में, आप ग्रीन वैली में जाएंगे शिमला के पास तो देखेंगे सारे लंबे लंबे, लगभग सत्तर फीट ऊंचा आप वृक्ष देखेंगे, तो वो वन है, वहां वनस्पतियां आप नहीं बोल सकते। क्लियर? तो वनस्पतियां का भी हम लोग टाइप भी देखेंगे, एक प्रकार से और देखेंगे टाइप, तो उसमें तीन प्रकार की वनस्पतियां आप लोग देखेंगे, है ना, तो उसमें हम अलग से बताएंगे, है ना। जैसे एक तो वनस्पतियां हो जाएगा, एक forest हो जाएगा, और एक क्या हो जाएगा भाई, forest में भी आता है अलग अलग, जैसे एक आपका श्रब होता है, एक स्क्रब, स्क्रब होता है, और एक आपका देखा जाए घास होते हैं। क्या होता है भाई? घास। घास में देखा जाए क्या होता है, तना नहीं होता। क्या होता है भाई? तने का मतलब ये होता है कि उसमें इतना ऊंचा तना नहीं होता, या कह सकते हैं कि इतना अधिक मोटा तना नहीं होता है कि वो किसी चीज़ का सहन कर सके, सिर्फ पत्तियां होती हैं। क्यों? तो घास होता है। और ये स्क्रब होते हैं, स्क्रब मतलब छोटी छोटी झाड़ियां होती है, एकदम छोटी छोटी झाड़ियां जिस पे आपका बल सहा ना जा सके। और जो श्रब होते हैं वो थोड़ा बबूल, जैसे बबूल के वृक्ष है, बबूल के वृक्ष क्या है, श्रब के अंदर, उसमें आप चढ़ भी सकते हैं, है ना। और वनस्पतियों के बारे में बताया गया, ठीक है। तो अंतर भी क्लियर हो गया, वनस्पतियां किसे कहेंगे, वन किसे कहेंगे, और ये भी क्लियर। तो ये आज का टॉपिक, अगले दिन हम लोग देखेंगे फिर, ठीक है। तब तक आप लोग अपना केयर करिए, ध्यान दीजिए, और वीडियो अच्छा लग रहा है इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.